सब्सक्राइब कीजिए Shivani Ki Rasoi चैनल को और बेल आइकन को दबाइए न्यू रेसिपी सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शिवानी। स्वागत है आपका Shivani Ki Rasoi में। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही तीखी, चटपटी और मज़ेदार मसाला हरी mirch fry की रेसिपी। ये सिर्फ पाँच मिनट में बन जाता है और खाने में बेहद टेस्टी लगता है। ये आपके खाने का टेस्ट एकदम बढ़ा देगा और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए इसको कैसे बनाते हैं वो हम आप लोग को बताते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बारह से पंद्रह हरी मिर्च ले लिए हैं। आप जितना बनाना चाहें उतना आप हरी मिर्च ले सकते हैं। तो अब हम हरी मिर्च को क्या किए हैं, बीच से कट कर देंगे इस तरीके से। चाकू की मदद से इसको बीच से कट कर देना, एकदम दो भागों में नहीं डिवाइड करना, बस बीच से थोड़ा सा कट लगा देना है। ये देखिए इस तरीके से आधा मिर्ची में हम कट लगा देंगे। ये देखिए पूरा नहीं कट करना है, बस आधा मिर्ची में कट लगा देंगे। तो इसी तरीके से सभी हरी मिर्च में हम कट लगा देते हैं। ये देखिए इस तरीके से कट लगाना है बीच से थोड़ा थोड़ा करके, और उसके बाद सभी मिर्च में इसी तरीके से कट लगा देते हैं। तब हम आपको दिखाते हैं। तो सभी हरी मिर्च में हम कट लगा दिए, आपको हम दिखा देते हैं। ये देखिए बिल्कुल इसी तरीके से कट करना है, दो भाग में नहीं इसको डिवाइड करना है, बस थोड़ा थोड़ा कट लगा देना है हरी मिर्च में। तो चलिए अब हम इस सभी हरी मिर्च को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दिए, उसको हम अच्छे से कर लिए हैं गरम। अब हम इसमें डाल देंगे चार से पाँच चम्मच सरसों का तेल। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको सरसों का तेल का ही इस्तेमाल करना है। अगर आप सरसों का तेल नहीं खाते तो आप कोई भी कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उसके बाद हम यहाँ पे हम तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे दो चुटकी हींग। ज़्यादा नहीं डालना है, बस दो चुटकी हींग डाल के। और अब हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। तो जितने भी कटे हुए हरी मिर्च थे सभी को हम इसमें डाल के और एक से डेढ़ मिनट तक फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। तो ये देखिए बीच बीच में चलाते हुए इसको हम एक से डेढ़ मिनट तक फ्राई कर लेते हैं। तो पहले तेल में फ्राई करना है, तब इसमें मसाला डालेंगे। तो ज़्यादा मसालों का भी यूज़ नहीं होगा। तो चलिए इसको हम फ्राई कर लेते हैं मिर्ची को। तो हरी मिर्च को हम एक से डेढ़ मिनट के लिए फ्राई कर लिए हैं। आप देख सकते हैं इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। ये देखिए आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देते हैं। और अब हम सभी चीज़ों को अच्छे से कर देंगे मिक्स। तो अब हम इसमें डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो एक चम्मच हम नमक डाल रहे हैं इसमें और नमक को भी कर देंगे अच्छे से मिक्स। अब हम मसालों को भी आधा मिनट के लिए पका लेंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है, बस आधा मिनट के लिए मसालों को पका लेते हैं। तो मसालों को भी हम कुछ सेकंड के लिए पका लिए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे दही। तो चार से पाँच चम्मच हम फेंटी हुई दही ले लिए हैं और उसको अब हम इसमें डाल के इसको अच्छे से कर देंगे मिक्स। तो दही जब डालें उसके बाद अच्छे से लगातार चलाते हुए मिक्स करना है। अगर आप छोड़ेंगे तो ये अच्छा नहीं बन पाएगा मसाला मिर्ची, इसलिए दही डाल के इसको अच्छे से मिक्स करना है, एकदम हल्के हाथों मिक्स करना है ताकि मिर्ची जो है वो टूटे नहीं।
ये देखिए, लेकिन लगातार चलाते रहना है, बीच में छोड़ना नहीं है। तो लगातार चलाते हुए हम इसको अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से लगातार चलाते हुए एकदम हल्के हाथों से लगातार चलाएंगे और इसको हम अच्छे से पकने देंगे। तब तक पकाएंगे जब तक इसमें जो दही है वो अच्छे से सूख ना जाए, तब तक हम इसको पकाएंगे। तो ये देखिए दोस्तों, मसाला मिर्ची जो है वो ड्राई होना स्टार्ट हो चुका है, यानी कि ये सूखने लगा है। आप देख सकते हैं एकदम मसालों की तरह ये हो गया है दही भी। तो अब हम इसको मिक्स कर देते हैं और इसमें हम डाल देंगे दो से तीन चम्मच नींबू का रस। तो अगर आपकी दही खट्टी हो तो नींबू का रस नहीं डालें और अगर दही खट्टी ना हो तो नींबू का रस डाल दें। तो ये देखिए, दो चम्मच हम नींबू का रस डाल दिए और इसको अच्छे से कर देंगे मिक्स और एक मिनट के लिए और पकाएंगे। इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस दो मिनट में ये बन जाता है। और मीडियम फ्लेम पे हम इसको पका रहे हैं, तो इसको हल्के हाथों से मिक्स करते हुए ये देखिए इस तरीके से हम पका लेते हैं, तब हम आपको दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें जो हम दही डाले थे वो अच्छे से ड्राई हो चुका है, यानी कि अच्छे से सूख चुका है और ये हमारा टेस्टी सा मसाला mirchi fry बन चुका है। तो चलिए अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और तब हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, टेस्टी चटपटा मसाला mirchi fry बन के है तैयार। तो आपने देखा ना, इसको बनाना बहुत ही आसान है और आप लोग इसको तीन से चार दिन तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी नहीं ख़राब होगा। और आपका जब भी मन करे तब इसको आप खा सकते हैं, जैसे कि बड़ा पाव के साथ, छोले भटूरे के साथ या फिर चावल रोटी के साथ, आपको जिसके साथ खाने का मन हो आप इसको खा सकते हैं। तो आप लोग इस सिंपल सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में। तो मैं नेक्स्ट वीडियो फिर से लाऊंगी, तब तक के लिए बाय।